jaimatadi मेरे प्यारे दोस्तों, बोलो सांचे दरबार की जय, जय शेरों वाली दी। तो आज हमें बुलावा आ चुका है माता रानी वैष्णो देवी का। तो हम गए थे दर्शन करने। वीडियो डिटेल में देखिए, बहुत सारी जानकारी मिलेगी आपको। तो हमने कल्याण जंक्शन से जो है ना ट्रेन पकड़ी थी, Bharat Gaurav Yatra ट्रेन, जो स्पेशल ट्रिप करवाती हैं, दर्शन करवाती हैं। तो इसी ट्रेन में हमने 10 दिन का सफ़र जो है ना तय किया था। आगे आप हमारे वीडियो देख सकते हैं, डिटेल में हमने अपलोड किए हैं। तो या इससे हम गए हैं जम्मू कटरा। तो अब हम पहुंच चुके हैं कटरा रेलवे स्टेशन। वैष्णो देवी के दर्शन करने हैं तो आपको जो है जम्मू में कटरा में ही उतरना है, वहीं से आपको दर्शन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा आसानी रहेगी। अब हम यहाँ पे लाइन में लग के जो है ना दोस्तों अपना आधार कार्ड दिखाएंगे और इस टाइप की यात्रा पर्ची हमें लेनी है। यह यात्रा पर्ची लेना ज़रूरी है, ये बहुत जगहों पे मिल जाती है, बस स्टॉप पे, रेलवे स्टेशन पे, मंदिर के बाहर, सब जगह। तो आपको आधार कार्ड दिखाना है और ये यात्रा पर्ची लेनी है। 5 साल के नीचे बच्चों की यात्रा पर्ची नहीं है। और जिस जिसको यात्रा करनी है सब अपने अपने आधार कार्ड लेके जाएंगे और ये यात्रा पर्ची निकलवाएंगे। अब हमने यात्रा पर्ची ले ली है हमारी और हम निकल चुके हैं रेलवे स्टेशन से बाहर। वो सामने जो पहाड़ दिख रहे हैं ना दोस्तों, उस पे हमारी माता रानी विराजमान है, तो हमको वहाँ पे पहुँचना है। तो यहाँ से हमारे ट्रेन वालों ने ऑटो जो है रेडी रखे थे, तो ऑटो में बैठ के हम आ चुके हैं हमारे होटल के रूम में। तो ये है हमारा होटल का रूम। यहाँ पे हमें एक नाइट जो है स्टे करना है, क्योंकि हमें वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए दोस्तों 2 दिन का समय मिले थे। ये सामने 2 रूम हैं, वो मेरे भाई और बहन के हैं, क्योंकि हम ग्रुप में गए थे। तो अब हम नहा धो के हो जाएंगे तैयार। तो ये देखिए दोस्तों, इस मैप का जो है आप फ़ोटो अपने पास रख लीजिए। अगर आप नए ताराकोट मार्ग से जाना चाहते हैं तो 7 किलोमीटर की दूरी जो है आपको तय करनी पड़ेगी, और अगर आप पुराने मार्ग से जाते हैं तो 6 किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ेगी। और पुराने मार्ग से आप बाण गंगा, अर्धकुमारी, हाथी माता, सांझी छत सबके दर्शन करते हुए आपको जो है वहाँ पे जाना पड़ेगा। अब हम आ चुके हैं बाण गंगा, और बाण गंगा में दर्शन करके आपको जो है सीधा चरण पादुका मिलेगी। वहाँ पे चरण पादुका पे दर्शन कर सकते हैं। यहाँ पे कहा जाता है कि माता रानी खड़ी रह के पीछे देखा था, तो उनके चरणों के जो है यहाँ पे स्पर्श निशान है, इसीलिए इसे चरण पादुका कहा जाता है। तो बाण गंगा से आपकी यात्रा शुरू हो जाती है दोस्तों। चरण पादुका के बाद में आप पहुंचेंगे अर्धगौरी। तो अर्धगौरी में आपने को दर्श अर्धकुमारी, अर्धकुमारी पे आपको दर्शन कर लेना है। और दर्शन करने के बाद में दोस्तों जो है आपको जाना है माता रानी के भवन। कहा जाता है कि अर्धकुमारी में माता रानी ने 9 महीने तक यहाँ पे रुके थे, तो इसे गर्भजोन भी कहा जाता है। तो इस गुफा के अंदर एक ही बार निकला जाता है, क्योंकि माँ की गोख से एक ही बार निकलते हैं। तो 9 महीने माता रानी यहीं पे थे।
अब हम यहाँ से शुरू करेंगे आगे का रास्ता। अगर आप ताराकोट मार्ग से जा रहे हैं दोस्तों तो ताराकोट मार्ग जो है बहुत ही सुनसान है और वहाँ पे यात्रियों की आवाजाही बहुत ही कम है। ये स्पेशल गाड़ियों के लिए ही बनाया गया है। अगर आप जयकारा का आनंद लेना चाहते हैं तो आपको जो है पुराने रास्ते से ही जाना है। पुराने रास्ते से जाएंगे तो आपको इतने सारे दर्शन करने को भी मिल जाएंगे और वहाँ पे सुविधा भी अच्छी है। नए रास्ते पे भी सुविधा बहुत ही अच्छी है। जगह जगह पे जो है लंगर है, पानी की सुविधा है, वॉशरूम की सुविधा है और बहुत ही ज़्यादा साफ़ सफाई है ताराकोट मार्ग वाले, जो कि नया रास्ता है। आप अगर ग्रुप में जा रहे हैं तो इस रास्ते से जा सकते हैं। एक सावधानी रखिए दोस्तों, अगर आप ताराकोट मार्ग से रात को सफ़र कर रहे हैं तो बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही कम मात्रा में पब्लिक रहती है। इसके लिए आप पुराने मार्ग से ही जाइए, ये हम पर्सनली आपको सजेस्ट कर रहे हैं। और ताराकोट मार्ग जो है ना दोस्तों, एक किलोमीटर लंबा होता है। अर्धकुमारी पे जो है दोनों रास्ते मिल जाते हैं। तो पुराने रास्ते से अगर आप जाएंगे तो आपको वहाँ पे खच्चर की सुविधा अवेलेबल है, इलेक्ट्रिकल गाड़ियों की सुविधा अवेलेबल है, स्ट्रोलर की सुविधा अवेलेबल है। ये सारे डिटेल्स हमको वीडियो में लास्ट में आपको दे देंगे। अगर आप छोटे बच्चों को लेके जाना चाहते हैं तो स्ट्रोलर की सुविधा आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। माता रानी के अगर आप पैदल दर्शन करना चाहते हैं तो वो आपकी शक्ति और भक्ति है। सारी डिटेल आपको वीडियो के एंड में देंगे, तो वीडियो में बने रहिए। अगर आप रोपवे पे, रोपवे से भी जाना चाहते हैं ना तो उसकी भी डिटेल हम आपको दे देंगे। तो हम आ चुके हैं, बज चुके हैं साढ़े दस। हमने कम से कम दो बजे शुरू की थी माता रानी की यात्रा। तो ये हम पहुंच चुके हैं और यहाँ पे हम कर लेंगे दर्शन। एक बात का ध्यान रखें, यहाँ पे मोबाइल, बेल्ट कुछ भी आप भवन के अंदर लेके नहीं जा सकते हैं। तो आपको पहले सारा सामान लॉकर के अंदर से एडमिट करना है। यहाँ पे locker number one, locker number two रहते हैं। तो हमने कर लिए हैं दर्शन वैष्णव देवी के और हम आ चुके हैं बाहर। अब बज चुके हैं डेढ़, यानी कि एक बज के तीस मिनट हो चुके हैं। अब हम चलेंगे भैरव बाबा के मंदिर। भैरव बाबा का मंदिर जो है ना दोस्तों, ढाई किलोमीटर ऊपर है। अगर आप रोपवे से जाना चाहते हैं तो सिर्फ मात्र तीन मिनट में पहुंच जाएंगे। यहाँ पे खच्चर की सुविधा अवेलेबल है, स्टॉलर की सुविधा अवेलेबल है। ये बहुत ही ऊपर चढ़ाव में है। तो हमें रात हो चुकी थी, रात के बज रहे हैं एक डेढ़ से दो। तो देख पा रहे हैं कितने यात्री जो हैं यहाँ पे सफ़र कर रहे हैं। यहाँ पे चौबीसों घंटे दोस्तों यात्री सफ़र करते रहते हैं, तो आपको निश्चिंत होके जो है ना आप दर्शन कर सकते हैं। ये देखिए ऊपर से माता रानी के भवन का नज़ारा बता देते हैं आपको, कितना प्यारा लग रहा है।
और रात के समय यात्री थक जाते हैं तो ऐसे ही आसपास जो है चादर वगैरह लगा के सो जाते हैं। ब्लैंकेट्स वगैरह आपको भवन के द्वारा भी मिल जाएंगे, अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो वो भी मिल जाएंगे। भैरव बाबा के दर्शन करने जाना चाहते हैं तो वहाँ पे भी लॉकर है, तो वहाँ पे भी आपको सामान जो है लॉकर में रख के ही जाना है, सामान अपने साथ नहीं लेके जा सकते हैं। तो भैरव बाबा के दर्शन कर लेंगे। हमारे पास सामान कुछ भी नहीं था दोस्तों, हमने मोबाइल वगैरह सब जो है बाहर ही रख दिए थे। एक बात दोस्तों, यहाँ पे सिर्फ प्रीपेड सिम ही काम करती है, पोस्टपेड सिम काम नहीं करती हैं, नेटवर्क सारे बंद हो जाते हैं। अगर आप सिम लेना चाहते हैं तो यात्रा शुरू करने से पहले मार्केट से सिम ले सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ऊपर से नज़ारा कितना सुहाना लग रहा है। यकीन नहीं मानेंगे दोस्तों, ढाई बज रहे हैं और ये देखिए यात्री जो हैं यात्रा कर रहे हैं। तो हमने कर लिए हैं भैरव बाबा के दर्शन। कहते हैं कि वैष्णो देवी के दर्शन करने के बाद भी भैरव बाबा के दर्शन ना करें तो आपकी यात्रा जो है अधूरी रहती है। तो हमने भैरव बाबा के दर्शन कर लिए हैं। अब बज चुके हैं तीन और तीन बजे हम वापस जा रहे हैं नीचे। तो हम ये सफ़र भी पैदल ही तय करेंगे। मेरे बच्चे जो है दोस्तों वो भी पैदल ही आए थे। माता रानी का आशीर्वाद है कि वो बहुत ही आराम से चढ़े और उतरे भी। तो ये देखिए ऊपर से हम कटरा गांव बता रहे हैं आपको। रात के बज चुके हैं तीन और तीन बजे हम देखिए जा रहे हैं वापस नीचे। अभी पब्लिक थोड़ी सी कम है। खास करके दोस्तों एक बात वापस आपको बता दें, रात के समय ताराकोट यानी कि नए वाले मार्ग से आपको यात्रा नहीं करनी है क्योंकि वो बहुत ही सुनसान है। तो ये देखिए कटरा गांव कितना प्यारा लग रहा है। रात के तीन बजे हम वहाँ से उतरना शुरू किए थे तो सुबह सात बजे हम पहुँच चुके थे नीचे। यहाँ पे सारी सुविधाएं अवेलेबल है। अगर आप छोटे बच्चों को लेके जाना चाहते हैं तो ये स्टॉलर मिल जाएंगे आपको पाँच सौ चालीस रुपये में। सारी डिटेल प्राइस हम लास्ट में मेंशन कर देंगे। तो ये देखिए हिमकोट मार्ग, यहाँ से आते समय हम आए थे नए वाले रास्ते से, जाते समय हम जा रहे हैं पुराने वाले रास्ते से। ये मेरे हस्बैंड और मेरी बेटियाँ, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ठंड थी, बारिश शुरू हो गई थी, मई का महीना था, उन्नीस तारीख है मई की, तो सर्दी लगने लग गई थी। तो हमने वहाँ से ब्लैंकेट खरीदे थे, सौ रुपये के ब्लैंकेट जो है दोस्तों ढाई सौ में ख़रीदने पड़े क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सर्दी थी। तो
मेरा बेटा भी दोस्तों बहुत छोटा है, सात से आठ साल का है, तो उसने भी पैदल ही यात्रा की।
कोट कटरा गांव आपको ऊपर से दिखा देते हैं। आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें दोस्तों।
और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल गाड़ियाँ भी चलती हैं, लेकिन ख़ास करके एक बात का ध्यान रखें दोस्तों कि ये गाड़ियाँ जो हैं छः बजे तक ही चलती हैं, उसके बाद में बंद हो जाती हैं, सुबह वापस आठ बजे शुरू हो जाती हैं। हेलीकॉप्टर की सुविधा, इलेक्ट्रिकल गाड़ियों की सुविधा, रोपवे की सुविधा सब छः से सात बजे के पहले पहले ही बंद हो जाती हैं। इसीलिए आपको सजेस्ट करेंगे कि सुबह जल्दी से यात्रा शुरू कर दीजिए। हमने दोपहर में दो बजे शुरू की थी, इसीलिए हमें बहुत ज़्यादा लेट हो गया था। और भैरव बाबा के दर्शन करना चाहते हैं अगर आप, तो आपको रोपवे से जो है सिर्फ सौ रुपये लगेंगे और तीन मिनट में आप वैष्णव देवी के भवन से भैरव बाबा के दर्शन कर सकते हैं। ये है दोस्तों पालकी, और पालकी का आपको चार्ज पे करना रहेगा इकतीस सौ पचास। और अगर खच्चर से जाना चाहते हैं तो साढ़े बारह सौ आपको यहाँ पे खच्चर का पे करना पड़ेगा। स्टॉलर से अगर आपके बच्चों को लेके जाना चाहते हैं तो पाँच सौ चालीस रुपये। हम यात्रा कर रहे हैं 19 मई 2023, यानी कि ये अभी के प्राइस जो है चल रहे हैं। वहाँ पे प्राइस जो है ना दोस्तों ऊपर नीचे होते रहते हैं। मेरी बेटी नेहल ना अभी थोड़ा थक गई थी, थोड़ा क्या बहुत थक गई थी, तो वो कह रही थी कि मामा अभी मैं नहीं चल पा रही हूँ, तो मेरे हस्बैंड ने उसके लिए एक खच्चर कर दिया था, तो दोनों बेटियों को खच्चर पे बिठा के जो है नीचे ड्रॉप कर दिया था। यहाँ से दोस्तों तीन किलोमीटर ही खच्चर चलते हैं। अगर आपको कोई डाउट है दोस्तों तो आप कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हम आ चुके हैं नीचे, यानी कि दर्शन हो गए हैं हमारे। दोपहर दो बजे से शुरू किया था, अभी सुबह के बज रहे हैं, ये देखिए मेरी बेटी बताएगी कितने, सात बज रहे हैं। तो सात बज गए हैं सुबह। हम नॉन स्टॉप चले भी और उतरे भी, बाई वॉक ही गए थे। अब हम यहाँ से पकड़ेंगे ऑटो और ऑटो के द्वारा हम चलेंगे हमारे होटल रूम में, थोड़ा सा आराम कर लेंगे, फिर हम नेक्स्ट डे का व्लॉग डालेंगे कि वैष्णव देवी माता रानी के दर्शन करने के बाद में और आप कहाँ कहाँ दर्शन कर सकते हैं, क्योंकि हमें दो दिन का समय दिया था तो हमने दूसरे दिन भी यहाँ पे बहुत सारे मंदिर के दर्शन कर लिए थे। तो ये है दोस्तों डिटेल। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में शेयर कर दीजिए, भूल चूक हो तो क्षमा कर दीजिए। जय सांचे दरबार की, जय शेरों वाली दी, jaimatadi.